हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल jacpur पे। आज के इस वीडियोस में हम डिस्कस करने वाले हैं Class 9 का science में देखेंगे पहला चैप्टर होगा आप लोगों की किताबों का। तो उसमें आप लोग देखते होंगे वहाँ जो है चैप्टर है आपका hamare aaspass ke padarth। तो जैसे ही आप बुक खोलेंगे तो आपका पेज नंबर 4 पे आप आ जाएंगे। पेज नंबर 4 पे, तो पेज नंबर 4 पे कुछ सवाल होंगे, उन सवालों को आज हम लोग डिस्कस करेंगे। अब हमारे पास इतना समय नहीं रहा है कि आप लोगों को अब सिर्फ सिर्फ Term 1 का तैयारी कराया जाए, आप साथ में साथ आपको Term 2 की तैयारी भी करनी होगी। और यहाँ पे जितने भी सवाल हैं, यहाँ से सवाल आपका Term 1 में भी पूछा जाएगा और Term 2 में भी पूछा जाएगा। तो अब जो भी सवाल आप लोगों को कराया जाएगा बुक से, वो सवाल जो है Term 1 के लिए भी इम्पॉर्टेंट होगा और Term 2 के लिए भी इम्पॉर्टेंट होगा। तो काफ़ी सीरियस होकर के आप लोगों को पढ़ाई करनी है। अब देखो यहाँ पे जैसे कि पहला सवाल यहाँ पे कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा padarth है, ठीक है। तो सभी यहाँ पे देख लो कि जो है यहाँ पे आपको दिया गया है ऑप्शन है, इनमें से हम लोगों को padarth को छांट करके निकालना है। दूसरी बात है कि आप लोगों से अगर Term 1 की बात करेंगे तो Term 1 में भी यहाँ से क्वेश्चन पूछेगा। क्वेश्चन कह लेगा कि निम्नलिखित में से कौन सा padarth है, चार ऑप्शन देगा, तीन padarth नहीं होंगे, एक padarth होंगे, आपको चुन करके उसमें से निकालना होगा, ठीक है। तो इस तरह से आपका Term 1 में भी क्वेश्चन बनेगा। तो उसके बाद यहाँ पे देखिए क्वेश्चन नंबर 2 है, क्वेश्चन नंबर 3 है, क्वेश्चन नंबर 4 है। तो 2 3 तो आपका Term 2 के लिए, फिर क्वेश्चन नंबर 4 जो है यहाँ से भी Term 1 में क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो चलिए अब हम लोग देखेंगे एक एक करके सभी सवालों को डिस्कस करेंगे। यदि आप हमारे चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करके घंटी के बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर जाता रहे। और साथ ही साथ सबसे पहले आप लोग वीडियो को लाइक कर दो, ठीक है। आप लोग वीडियोस पूरा देखते हो लेकिन लाइक नहीं करते हो, तो सबसे पहले आप लोग जो क्या करो, जो थंब का जो निशान है, है ना, एक थंब का निशान आपको दिख रहा होगा, इस तरह से थंब का निशान होगा, उसको दबा करके वीडियो को लाइक कर दो। चलिए स्टार्ट करते देखते हैं क्या है। सबसे पहला सवाल में देखिएगा कह रहा है निम्नलिखित में से कौन padarth है। सबसे पहले आप लोगों को जानना होगा कि padarth कहते किसको हैं। सिंपल सी बात है, जो कोई भी दुनिया में चीज़ है अगर वो padarth है तो इसका मतलब यह है कि उसका कुछ द्रव्यमान होगा, कुछ वज़न होगा, ठीक है, कुछ मात्रा होगी, ठीक है। दूसरी बात है वो स्थान घेरता है। क्या करता है? स्थान घेरता है, यानी जगह छेकता है। फॉर एग्जाम्पल यदि हम बात करें एक किताब की, अगर आप एक किताब को रख दो तो उसने क्या किया, जगह छेक लिया। अगर आप एक कुर्सी को रख दो तो उसने क्या किया, जगह छेक लिया। तो padarth जो होता है वो स्थान घेरता है, उसका कुछ द्रव्यमान होता है, उसका अस्तित्व होता है, ठीक है। आप उसको इग्नोर नहीं कर पाओगे, यानी आप उसको महसूस कर सकते हो, उसको समझ सकते हो, उसके बारे में जान सकते हो, तो वो क्या हो जाएगा, padarth हो जाएगा। अब यहाँ से हम लोगों को क्या करेंगे, padarth को छांट कर अलग करेंगे। जैसे कुर्सी, तो कुर्सी क्या है, उसका कुछ वजन होगा, वो स्थान घेरेगा, तो कुर्सी क्या है, padarth है। वायु की अगर हम बात करें तो वायु भी है, padarth होता है, वो स्थान घेरता है। इसको कैसे पता चलेगा कि वायु जो है आप गुब्बारे में भरते हैं तो वो क्या करता है, एक स्थान घेरता है।
दूसरा बात है, आप खाली गिलास में एक रुमाल डाल देना, ठीक है, खाली गिलास ले लेना, ठीक है, एक खाली गिलास लेकर के उसमें रुमाल डाल देना, यहाँ पर अंदर में उसको ठूंस ठूंस कर भर देना। उसके बाद उसको ठीक उल्टा कर देना, गिलास को क्या कर देना, उल्टा कर देना। गिलास को उल्टा कर देने के बाद उसको क्या करना, तुम सीधा बिल्कुल टेढ़ा किए बिना उसको बाल्टी में जो पानी भरा होता है उसमें आप सीधा डालोगे, पूरा उसका तल्ली में ले जाकर उसको सटा देना। होगा क्या, जो रुमाल होगा आपका वो भीजेगा नहीं। रुमाल क्या होगा भाई मेरे, भीजेगा नहीं। इसका क्या मतलब हुआ, इसका मतलब हुआ कि जब आप इसको पलट रहे थे ना जिस वक्त, तो उस वक्त इसमें एयर था, ठीक है, तो जब आप पलट रहे थे इसको तो इसमें का एयर जो है वो बाहर नहीं निकला, वो हवा उसके अंदर रह गई और उसके बाद जो है वो डायरेक्ट पानी में गया। तो पदार्थ क्या होता है, पदार्थ एक दूसरे का विरोध करता है। अब उसमें एयर पहले से है, अब पानी भी पदार्थ है, तो दोनों एक साथ कैसे रहेगा, क्योंकि दोनों तो स्थान घेरेगा और वहाँ पर हवा पहले से स्थान घेरा हुआ है, इसलिए पानी उसके अंदर नहीं घुस पाता है, ठीक है। समझ गए होंगे आप कि वायु जो है वो क्या करेगी, स्थान घेरेगी। उसके बाद स्नेह, स्नेह क्या होता है, ममता होता है, प्यार होता है, और ये पदार्थ नहीं होता है, ठीक है। इसको आप स्थगित कर सकते हैं। मान लीजिए कि आज मेरे प्रति आपके दिल में प्यार है, ठीक है, लेकिन हो सकता है कि भविष्य में वो नफ़रत में बदल जाए, तो वो तो हट गया ना, वो तो हट गया ना, उसने कोई जगह छेका नहीं ना। चलिए, तो ये आपका पदार्थ नहीं होगा। गंध, गंध भी कोई पदार्थ नहीं होता, थोड़ी देर के लिए आपको मिला फिर हट गया। घृणा, घृणा भी क्या है, ये भी पदार्थ नहीं है। आप अब हमसे, आप अभी हमसे घृणा कर रहे हैं, हमसे नफ़रत कर रहे हैं, हो सकता है कि दो चार दिनों के बाद वो घृणा मोहब्बत में बदल जाए, प्यार में बदल जाए। तो ये होता क्या है कि ये जो है पदार्थ नहीं होता, ये एक्सचेंज हो जाता है। अगर हम बात करें बादाम की, तो बादाम पदार्थ हो जाएगा क्योंकि उसका कुछ वेट होगा, वो स्थान घेरता है। विचार की बात करें तो मन में हमारे विचार आते हैं, क्या ये पदार्थ होगा? नहीं होगा। विचार पदार्थ नहीं होता है क्योंकि विचार आप कुछ भी थॉट ला सकते हैं। आप सोच सकते हैं कि आप अमेरिका में घूम रहे हैं, आप सोच सकते हैं तो आप लंदन में घूम रहे हैं, फिर आप सोच करके अपने गाँव में आ सकते हैं। तो विचार तो विचार जो है वो भी आपका बदलता रहेगा, तो ये भी नहीं होगा, ठीक है। बात करेंगे हम अगर शीत की, क्या शीत, अब देखिए यहाँ पे शीत में थोड़ा सा कन्फ्यूज़न है। अगर ये शीत ठंडक से ले रहा है तो ये पदार्थ नहीं होगा, लेकिन अगर ये शीत शीतल पेय से लेगा तो ये पदार्थ होगा। तो इसके बारे में थोड़ा सा कन्फ्यूज़न है, हम बाद में क्लियर कर लेंगे इसको। नींबू पानी जो है वो पदार्थ होगा, ठीक है। इत्र की सुगंध पदार्थ नहीं होगा, ये सेंट हो गया ना, ये पदार्थ नहीं होगा, ठीक है। तो जो जो पदार्थ है उनको क्या करना है, आप लोगों को लिख लेना है। दूसरा सवाल देखिए, दूसरे सवाल में कह रहा है निम्नलिखित प्रेक्षणों के कारण बताना है, यानी आपको इसका कारण बताना है कि गर्म गर्म गर्मा गर्म खाने की जो गंध होती है वो कई मीटर दूर से ही आपके पास पहुंच जाती है, लेकिन ठंडे खाने की महक लेने के लिए आपको उसके पास जाना पड़ता है।
देखिए होता क्या है कि जब भी आप अपने घर में कुछ अच्छा खाना बनाओगे तो आपके पड़ोसी को पता चल जाता है। कई बार देखे होंगे पड़ोसी कहते हैं क्या बात है आज ये चीज़ बन रहा है, क्या बात है आज वो चीज़ बन रहा है। ऐसा क्यों होता है? क्यों होता है कि जब जब आप बनाते हो तो उसका गंध जो है पड़ोसी के यहाँ चला जाता है, ठीक है, बस यही बात है। लेकिन अगर वो खाना ठंडा आप कहीं होटल से ले आओ, खाना खाना ठंडा है, उससे बेहतरीन खाना लाओ, कोई पड़ोसी को पता नहीं चलेगा कि आपने क्या लाया और क्या खाया। बात समझ गए? अब ये होता क्यों है, इसका कारण बताना है, ठीक है। तो चलते हैं इसके आंसर को देख लेते हैं। हम लोग आ चुके हैं उसके आंसर पे, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर टू का आंसर देख लीजिए, यहाँ पे हमने लिख दिया है, इसको आप लोग नोट करते चलेंगे। देखिए padarth के जो कण होते हैं वो निरंतर गतिशील होते हैं, ठीक है। हर एक padarth, दुनिया में जितना भी padarth होता है उसका जो कण होता है ना, वो गतिशील कण होता है, तथा तापमान बढ़ने पर कणों की गति तेज हो जाती है, ठीक है। तापमान के बढ़ने पर क्या होता है, कणों की गति तेज हो जाती है। खाने से गंध विसरण द्वारा हम तक पहुंचता है। जो खाना का गंध होता है वो किस विधि के द्वारा, तो विसरण विधि के द्वारा। अब यहाँ पर देखिए ये subjective क्वेश्चन है, लेकिन आपको यहाँ से एक ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछ लेगा, जो गंध होता है खानों का गंध, वो किस विधि के द्वारा हम तक पहुँचता है, तो याद रखना विसरण विधि के द्वारा, ठीक है। गर्म खाने का तापमान अधिक होने के कारण विसरण की दर ठंडे खाने की अपेक्षा अधिक होती है, अतः कई मीटर दूर से ही गंध हम तक पहुँच जाती है, ठीक है। ये सब खेला जितना भी होता है ना, ये सब वायु के माध्यम से होता है। हवा जो है खाने के संपर्क में आता है और उसके कण जो है गतिशील होते हैं और वहाँ पे विसरण का जो, जो दौर गुजरता है, यानी विसरण विधि होती है, और वो सेंट जो है हम तक पहुँच जाता है, ठीक है, गर्म खाने के कारण। समझ गए होंगे आप। आते हैं दूसरे सवाल पे। अगला सवाल देखिए क्या है, स्विमिंग पूल में गोताखोर पानी काट पाता है, इससे padarth की कौन सी गुण प्रेक्षित होती है, ठीक है। चलते हैं इसके आंसर को देख लेते हैं। देखिए इसके आंसर में आपको लिखना है कि स्विमिंग पूल में पानी होता है जो द्रव अवस्था में होता है। सबको पता है स्विमिंग पूल में क्या होता है, पानी होता है जो द्रव अवस्था में होता है। मतलब द्रव अवस्था का मतलब होता है लिक्विड फॉर्म। क्या होता है, लिक्विड फॉर्म होता है, यानी जो बहता है, ठीक है। तो स्विमिंग पूल में जो पानी होता है वो द्रव अवस्था में होता है। पानी काट पानी, पानी का काट पाना, ठीक है। देखिए यहाँ पे थोड़ा सा मिस्टेक हमको लग रहा है, पानी का काट पाना होगा यहाँ पे, ठीक है। कानी, पानी का काट पाना से padarth का यह गुण प्रदर्शित होता है कि द्रवों के कणों के बीच, द्रवों के कणों के बीच लगने वाला बल, लगने वाला बल कम होता है, अतः पानी के कारण पानी पानी आसानी से अलग हो जाता है ना। चलिए, पानी कारण यहाँ पे नहीं होगा, ठीक है। पानी जो है, अतः पानी आसानी से क्या होता है, अलग हो जाता है। अब पानी के कारण नहीं, सुनो यहाँ पे क्या करना तुम लोग, पानी के कण लिख लेना, ठीक है, कारण नहीं होगा, कण होगा यहाँ पे, ठीक है ना। पानी के कण आसानी से। अब देखिए पानी जो क्या है, हर एक padarth है। padarth होता क्या, देखिए मान लीजिए padarth का स्ट्रक्चर है, उसके अंदर जो padarth होते हैं ना, उसके अंदर जो ये इस तरह से कण होते हैं, तो कोई जो है सटा होता है, कोई सॉलिड होता है, कोई लिक्विड होता है, आप देखेंगे कोई गैस होता है, तो उसके कण देखिए, जिसके कण आपस में एकदम सटे हुए रहते थे वो ठोस हो जाता है, और जिसके कण थोड़ा सा ढीले होंगे वो लिक्विड हो जाएगा, जिसके कण ज़्यादा ज़्यादा अंतर पर रहेंगे वो गैस बन के उड़ जाएगा। तो यहाँ पर हम यहाँ पे यही कहना है कि उसका जो बल होता है, इन्हीं कणों के बीच जो बल होता है वो बहुत कम होता है, इसलिए हम पानी को आसानी से हटा सकते हैं, काट सकते हैं। बात समझ रहे हो ना। अगर ये इस इसके कण जो है, इसके बल अगर ज़्यादा होता है, इसके कण, पानी के कण अगर आपस में सटे हुए होते हैं, जैसे कि बर्फ़, बर्फ़ क्या होता है, पूरा उसका कण आपस में सट जाता है, तो आप बर्फ़ को काट के दिखाओ, नहीं काट पाओगे, ठीक है। लेकिन पानी को क्यों काट पाते हैं, क्योंकि उनके बीच, उनके कणों के बीच जो बल होता है वो बहुत कम होता है, अतः हम उसको आसानी से क्या कर सकते हैं, काट सकते हैं, ठीक है। तो ये आंसर आप लोग नोट कर लेना। चलते हैं अगले सवाल पे, देखते हैं अगला सवाल क्या है। अगला सवाल कह रहा है हमारा padarth के कणों की क्या विशेषताएं होती है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आपको यहाँ से subjective एंड ऑब्जेक्टिव दोनों क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा। तो चलते हैं इसके आंसर को देखते हैं। तो देखिए इसके आंसर में आपको लिखना है कि padarth के कणों की निम्नलिखित विशेषताएं होती है। सबसे पहला है हमारा padarth के कणों के बीच रिक्त स्थान होता है। padarth के जो कण होते हैं उनके बीच में कुछ ना कुछ रिक्त स्थान आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। उसके बाद अगर हम बात करें padarth के कण निरंतर गतिशील होते हैं। इसका एग्जाम्पल हमने आपको बताया था, जो गर्म खाना का गंध हमारे हमारे हम तक पहुंच जाता है। कैसे पहुंचता है, क्योंकि जो padarth होती है जैसे वायु हुआ, तो उसके जो कण होते हैं वो गतिशील होते हैं, इसलिए वहाँ से यहाँ तक ट्रांसफ़र हो गया। कोई भी गंध वहाँ से यहाँ तक कैसे आ गया, padarth के गतिशील होने के कारण, कण के गतिशील होने के कारण। padarth के कण एक दूसरे को आकर्षित करते हैं। padarth के जो कण होते हैं वो एक दूसरे को क्या करते हैं, आकर्षित करते हैं। ये तीन तरह का जो है आप बातें हैं, इनको याद कर लीजिएगा आप। हो सकता है यहाँ से वो ऑब्जेक्टिव बना करके भी आपसे पूछ ले, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं कि आप लोगों को आज का ये वीडियो अच्छा लगा है। वीडियो अच्छा लगा है तो एक लाइक कर दीजिएगा। चैनल पे यदि पहली बार आए होंगे तो सब्सक्राइब करके घंटी के बेल आइकन को दबा दीजिएगा, ताकि हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर जाता रहे। वीडियो का डिस्क्रिप्शन में जाइए, वहाँ पर आपको लिंक मिल जाएगा हमारे सेकंड चैनल का, टेलीग्राम का, इंस्टाग्राम का, व्हाट्सअप ग्रुप का। आप अपने व्हाट्सअप ग्रुप के साथ जरूर जुड़ कर रखिए और टेलीग्राम के साथ भी ज्वाइन होकर रहिए, ताकि आपको पता चल सके कि कब आपका क्लासेस होती है, कब आपके लिए वीडियोस बनकर तैयार होता है। ये सब जानकारी आप लोगों को टेलीग्राम के माध्यम से एंड व्हाट्सअप के माध्यम से आपको उपलब्ध कराई जाती है। तो मिलेंगे हम लोग अपने अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।